Hey guys welcome back to the channel. सभी को फिर से बहुत बहुत स्वागत है एक on super cool awesome amazing से इंसेन Clash of Clans के एपिसोड में। सेम गेटअप लास्ट वीडियो जैसा, ऐसा मत सोचना कि भाई वही चल रहा है, ऐसा नहीं है। बेसिकली सेम डे ही मैं वीडियो शूट किया हूँ और जैसे मैंने आपको पहले कहा था कि कुछ और स्पेशल एक थीम के बेस्ड ऊपर अटैक्स किए हैं हमने, तो वो मैं अलग वीडियो में दिखाना चाहता था। चलिए फटाफट शुरू करेंगे वीडियो, बट उससे पहले आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा इतना बड़ा बड़ा लिख रखा है मैंने कोड अड्डा, इसे डालना बिल्कुल नहीं भूले गाइस, आपका बहुत बड़ा सपोर्ट मिलता है। आपको कुछ करना नहीं है, मोर सेटिंग्स में जाना है, सपोर्ट जो है यहाँ पे ऑप्शन में, वहाँ पे जाके ए डबल डी छोटा सा अड्डा कोड डाल देना है। अगर आप डाल रखे हो बहुत अच्छी है, और चेक करते रहना क्योंकि हर सात दिन में एक्सपायर कर जाता है। ये आपका चुम्मा सपोर्ट है जो मेरे को हमेशा से चाहिए होता है। ओके सो जैसे मैं आपको पहले कहा था कि कुछ ऑसम अटैक्स हुए हैं, बट एक थीम के ऊपर बेस्ड है, वो ये है कि witch stone witch with zap quick, काफ़ी पॉपुलर स्ट्रेटजी और बहुत सही चल रही है भाई। मैं आपको चार अटैक शो करूंगा, आप लोग भी मेरे को कमेंट सेक्शन में जाके बताना कि आप लोगों को अटैक्स कैसे लगे। और अभी के अभी गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लो क्योंकि सात लाख सब्सक्राइबर्स का एम है, आपके सपोर्ट के बिना इम्पॉसिबल है गाइस, तो प्लीज़ do support और लाइक वगैरह शेयर वगैरह भी किया करो। और आने वाले टाइम्स में मैं सोच रहा हूँ मोर एंड मोर आपको वॉर्स के रिप्लेस वगैरह दिखाया करूँ क्योंकि आपको काफ़ी पसंद आता है। चलिए विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम फटाफट शुरू करते हैं। ओके सो गाइज आगे बढ़ने से पहले दो इंपॉर्टेंट चीज़ें जो मैं बताना चाहता हूँ। सबसे पहला, छह लाख अस्सी हज़ार सब्सक्राइबर्स हिट कर चुके हैं, थैंक यू सो मच. तो उसके लिए जो पिन के गिव अवेज हैं वो मैं बहुत जल्द डिक्लेयर करूंगा, आई थिंक नेक्स्ट वीडियो में हम डिक्लेयर कर देंगे। एंड उसी के साथ गाइज जो नया clash tak का एपिसोड आया है, नहीं देखा है, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, जाके फटाफट वहां पे पिन कमेंट में जाके कमेंट कर दो। हैशटैग्स यूज करना मत भूलना, क्या हैशटैग्स यूज करने हैं वो भी डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएंगे। और दो गोल्ड पासेस हैं, जीते का मौका मिल सकता है। तो चलिए फटाफट वापस वीडियो में। सो गाइज ये रहा हमारा पहला अटैक, आप देख सकते हो यहाँ पे 14 विचेस, एक आइस गोलम, दो गोलम और कुछ और सपोर्टिंग ट्रूप्स यहाँ पे यूज करे गए विद 10 लाइटनिंग स्पेल्स, वन जैप और उसी के साथ बाकी सारे स्पेल्स जो है यहाँ पे यूज हो रहे हैं। सो uh, सबसे की चीज़ें जो होती है वो है स्कैटर शॉट्स। तो आप देख सकते हो इसके जो स्कैटर शॉट्स की पोजिशनिंग्स हैं वो काफ़ी कॉम्पैक्ट और सीसी को भी कवर कर रही है। ये बहुत ही डेंजरस सिचुएशन है। आई थिंक कि ये पहले के डिज़ाइंस हैं और ये लोग अभी भी यूज़ कर रहे हैं, बट ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। अगर आपका भी बेस डिज़ाइन ऐसा बिल्कुल उसको चेंज कर दो। अब देख सकते हो लाइटनिंग स्पेल्स यूज़ करके यहाँ पे क्या किया गया है गाइज, और दोनों स्कैटर्स को डैमेज किया गया लाइटनिंग्स यूज़ करके। और उसके बाद यहाँ पे दूसरा स्कैटर भी गया और उसी के साथ इन्फर्नो को भी काफ़ी डैमेज पहुंचा है। तो काफ़ी की चीज़ें जो ऑलरेडी निकल चुकी हैं। गोलम और विचेस अब ड्रॉप किए जा रहे हैं कॉर्नर से। यहाँ पे वॉल रेकर का यूज़ हुआ रहा है, ना कि ब्लिम्प का, क्योंकि इसको कॉन्फिडेंट है, ये कॉन्फिडेंट है कि जो वॉल रेकर है वो पहुंच जाएगा कोर तक। कोई नहीं, सारी चीज़ें यहाँ पे ड्रॉप हो चुके हैं लिटरली। रॉयल चैंपियन अभी भी यूज़ नहीं हुआ है और दो फ्री स्पेल्स इसके पास बचे हुए हैं। और एक चीज़ बताऊं मैं तो, एक बार ही अगर आपके दोनों स्कैटर्स निकल जाते हैं, सीसीबी अब तो कुछ है नहीं, तो उसके बाद स्प्लैश डैमेज ज़्यादा कुछ बचता नहीं। आप अगर बेस पे देखोगे एक इन्फर्नो डाउन है, दो इन्फर्नोज बचे हैं, दोनों सिंगल इन्फर्नोज हैं। तो सिंगल इन्फर्नोज जो है वो काफ़ी ज़्यादा वीक हैं अगर आप बात करो विचेस के साथ, तो बहुत ही ईजिली इस बेस को देखो, बहुत ही स्लो अटैक है। आपको कभी-कभी ऐसा लगेगा कि भाई होगा या नहीं होगा, बट ट्रस्ट मी गाइज एकदम होगा, आराम से होगा। सीसी से यहाँ पे निकले गए हैं येटीज़ वगैरह, ये येटीज़ दिख रहे हैं मेरे को यहाँ पे। आइस गोलम अभी भी बेस के बाहर आराम से घूम रहा है, येटीज़ जो है वो अपना काम अच्छे से कर रहे हैं, येटीमाइट्स ने काफ़ी अच्छा काम किया है यहाँ पे, विचेस वगैरह जो है वहाँ पे स्नीकी गॉब्लिन्स दिख रहे हैं मेरे को जो वॉल ब्रेक कर रहे हैं, जो कि अच्छी बात नहीं है, बट फिर भी स्लो पेस अटैक रहता है, बट इवेंचुअली आपको यहाँ पे थ्री स्टार्स देखने को मिल जाएंगे। वो रॉयल चैंपियन की यहाँ पे एबिलिटी बची थी जिसको यूज़ करके कुछ टेस्लास को निकाल लिया गया। क्वीन काफ़ी लो हेल्थ में चल रही है, क्वीन ने अपनी एबिलिटी यूज़ कर ली और एक साइड पे आप देख सकते हो काफ़ी सारे विचेस बचे हुए हैं। आ, मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ एक दो तीन विचेस देख पा रहा हूँ, बहुत सारे स्केलेटन्स देख पा रहा हूँ और स्प्लैश डैमेज के नाम पर कुछ खास बचा नहीं है। आरसी लास्ट यहाँ पे एक विजर्ड टावर बचा, इसको निकाल ले तो और मज़े आ जाए, बट यहाँ पे ऐसा होगा नहीं। बट फिर भी जैसे मैंने कहा किंग है टैंक करने के लिए, tons and tons of skeletons हैं और विचेस भी हैं जो कि आराम से इस बेस को निकाल लेगी। यही एक बात हो जाती है कि कितना ज़्यादा आप स्प्लैश वैल्यू निकाल सकते हो, जितना ज़्यादा स्प्लैश वैल्यू निकाल पाओगे उतना आसान हो जाएगा। थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ, बाकी क्लीन अप प्रोसेस जो है आ, वो मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पे अभी भी देख सकते हो काफ़ी स्लो पेस्ड अटैक है, जैसे मैं बार बार बता रहा हूँ। बहुत ही सब्र चाहिए होता है, कभी कभी आपको लगता है कि भाई नहीं होगा यार, इतना इतना बड़ा बेस बचा है, टाइम नहीं है और इतना स्लो चलता है अटैक, बट इवेंचुअली आपको यहाँ पे थ्री स्टार्स देखने को मिलते हैं। तो ये रहा फर्स्ट अटैक, फटाफट मूव करेंगे अपने सेकंड अटैक पे। सो ये रहा हमारा सेकंड अटैक। यहाँ पे भी आप देख सकते हो गाइस कि स्कैटर शॉट्स जो है वो दोनों कंपार्टमेंट में यहाँ पे इन्फर्नो टावर्स के साथ हैं और वही लीथल कॉम्बो हो जाता है। आ, तो यहाँ पे भी सेम टू सेम स्ट्रेटजी, थोड़े ट्वीक्स किए गए हैं। यहाँ पे दो आइस गोलम्स हैं, आ, कुछ लून्स हैं बैक साइड, और इस बारी जो है वो दो अर्थक्वेक, क्योंकि दो कंपार्टमेंट अलग हैं तो एक अर्थक्वेक से कवर नहीं होगा। और बहुत बड़ा शाउट आउट देना चाहूँगा मैं अपने सारे क्लाइंटमेट्स को, बहुत अच्छा परफॉर्म किया सबने। बारबेरियन किंग ने ये स्ट्रेटजी काफ़ी बार रिपीट करी और अच्छे रिजल्ट्स यहाँ पे देखने को मिले। यहाँ पे आप देख सकते हो दो बड़े बड़े कंपार्टमेंट्स बिल्कुल खाली हो चुके हैं, तो काफ़ी सारा डैमेज यहाँ पे हो चुका है यूजिंग लाइटनिंग्स और क्वेक स्पेल्स। यहाँ पे आइस गोलम्स ड्रॉप हो रहे हैं, ड्रॉप हो रहे हैं यहाँ पे। ओ हो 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 सुपर वॉल ब्रेकर ने यहाँ पे वैल्यू नहीं निकाली, बट कोई नहीं, गोलम ड्रॉप कर दिया गया, यहाँ पे वॉल ब्रेकर ड्रॉप कर दिया गया, एक और आइस गोलम यहाँ पे ड्रॉप कर दिया गया। साइड के बिल्डिंग्स को डिस्ट्रैक्ट भी किया जा रहा है, उसी के साथ उन्हें निकाला भी जा रहा है। हीरोज भी ड्रॉप हो चुके हैं सीसी से ट्रिपल आइस गोलम, जो मैंने पहले भी बताया था आपको, एडवांटेज डिसएडवांटेज दोनों है। एडवांटेज ये है टाइम कंज्यूम करता है, डिसएडवांटेज ये है कुछ खास थ्रेट नहीं देता, डैमेज वगैरह नहीं करता। तो यहाँ पे सारे ट्रूप्स काफ़ी अच्छे से मर्ज हो चुके हैं, विजर्ड टावर वगैरह निकल चुके हैं। साइड का एक विजर्ड टावर अभी भी बचा हुआ है, बट विच वहाँ पे काम कर रही है तो वो भी निकल जाएगा। और कोर के जो आप देख सकते हो यहाँ पे इन्फर्नो टावर के साथ टाउन हॉल है, वहाँ तक पहुँचना बहुत इंपॉर्टेंट है। बट वॉल ब्रेकर मेरे ख्याल से आगे पॉप हो जाएगा शायद से, बहुत लो हेल्थ में है ये वॉल ब्रेकर।
आई होप कि वॉल ब्रेकर टाउन हॉल तक पहुंच जाए, वरना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, बट फिर भी टाउन हॉल तक पहुंच ही जाएगा क्योंकि ये अटैक हम रिप्ले देख रहे हैं ना कि लाइव देख रहे हैं। रॉयल चैंपियन भी ड्रॉप हो चुकी है और खास कुछ खास बचा नहीं है स्प्लैश डैमेज। टाउन हॉल को निकालने के लिए यहाँ पे येटीज़ हैं, हीरोज़ अच्छे से फॉलो कर रहे हैं, रॉयल चैंपियन अच्छा काम कर रही है, क्वीन है, सारे हीरोज़ के सिर्फ और सिर्फ वार्डन की एबिलिटी यूज़ हुई है, बाकी तीनों हीरोज़ की एबिलिटीज़ अभी बची हुई हैं। येट येटमाइट्स ने पूरी कोशिश करी बट ये इन्फर्नो टावर की हेल्थ थोड़ी सी बच रही है। किंग यहाँ पे बाहर साइड बिल्डिंग्स क्लियर कर रहा है विद विचेस, राइट साइड में धमाल मचा रखा है रॉयल चैंपियन ने, क्वीन है विद विचेस। क्रश्ड यार सच में, क्योंकि वही मैंने बताया स्लो पेस्ड अटैक है, आपको थोड़ा टाइम देना पड़ता है, बट इवेंचुअली ये अटैक्स जो है वो थ्री स्टार हो ही जाते हैं। एक हेड हंटर आ रहा है बहुत ही स्लोली और हेड हंटर ने आके यहाँ पे किंग को अपने चपेटे में ले लिया है, किंग को स्लो कर दिया है काफ़ी, और किंग जो है ये royal champion sorry grand one के पीछे पड़ा हुआ है, बट फिर भी यहाँ पे किंग ने निकाल ही दिया फाइनली। और एक जो हेड हंटर है ये तो इसने नाक पे दम कर रखा है इसने किंग के। आई डोंट थिंक ये किंग को मार पाएगा क्योंकि एक शॉट चाहिए होगा, यस, बट फिर भी किंग को काफ़ी ज़्यादा डैमेज पहुंचाया और इस साइड में क्वीन ने काफ़ी अच्छा काम किया है। तो स्लो पेस्ड अटैक लास्ट में आपको ऐसा लग सकता है कि थोड़ा मुश्किल में पड़ रहे हैं आप, बट फिर भी थ्री स्टार्स मिलते हैं आपको। यहाँ पे थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ ताकि क्लीनर प्रोसेस यहाँ पे इजीली कंप्लीट हो जाए, और उसके बाद अपना एक अटैक दिखाता हूँ मैं आपको जो मैंने किया था। यहाँ पे अभी भी चल रहा है वॉल ब्रेक और काफ़ी, मैं मतलब कितनी बार बताऊँ मैं, काफ़ी स्लो पेस्ड अटैक है। फाइनली यहाँ पे क्वीन की एबिलिटी यूज़ हुई और लास्ट का जो एक्सबो था वो निकाल के यहाँ पे एक और ट्रिपल देखने को मिला। चलिए फटाफट मूव करेंगे अपने नेक्स्ट अटैक की तरफ। ओके सो गाइज ये वाला मेरा अटैक था और आप देख सकते हो एक बहुत बड़ा जुर्म किया था इसने यहाँ पे। आ, दो एक्सबोज को स्कैटर के साथ और यहाँ पे भी दो एक्सबोज को स्कैटर के साथ, मतलब आप सोच सकते हो कितना ज़्यादा वैल्यू, दो स्कैटर, चार एक्सबोज और उसी के साथ एक आधा कैनन भी यहाँ पे निकल जाएगा। तो I don't know, I think कि इसने पहले के बेस डिज़ाइंस अभी भी ये यूज़ कर रहा है और बहुत ही अनफॉर्चुनेट था। मेरे को देख के पता चल गया था कि इस बेस में हम यही करने वाले हैं। तो यहाँ पे हमने लाइटनिंग करा विद अर्थक्वेक और साइड को भी हमने लाइटनिंग किया विद अर्थक्वेक, और उसके बाद आप देख सकते हो कितने सारे वैल्यू, कितने सारे की डिफेंस हमने निकाल लिए। बात करूँ अगर मैं एक्सबोज की, एक्सबोज बहुत की डिफेंस होते हैं, स्कैटर्स तो होते ही होते हैं, तो चार एक्सबोज गवा दिए यहाँ पे, उसी के साथ स्कैटर्स भी गवा दिए। और एक बार अगर ये टाउन हॉल के कंपार्टमेंट के सामने डिफेंस क्लियर हो गया, उसके बाद कुछ खास बचेगा ही नहीं बेस में। बैक साइड में कुछ विजर्ड टावर्स हैं बट फिर भी इतना बड़ा थ्रेट नहीं दे पाएंगे। एक एक विच हमने यूज़ किया ताकि कॉर्नर के कुछ बिल्डिंग्स क्लियर हो जाए। दोनों गोलम्स, आइस गोलम, प्लान ये था कि आइस गोलम डिस्ट्रैक्ट करेगा इन्फर्नो टावर को, सिंगल इन्फर्नो को, बट ऐसा हुआ नहीं। मेन गोलम जो था हमारा उसी को टारगेट कर लिया यहाँ पे। बट फिर भी हीरोज़ यहाँ पे ड्रॉप हो चुके हैं और क्या शानदार लगते हैं भाई जब चैंपियन किंग और वॉरियर क्वीन मैदान में उतरती है, मज़ा सा आ जाता है गाइस सच में। आ, तो यहाँ पे फ्री स्पेल का इफेक्ट जो आइस गोलम के डेथ की वजह से हुआ था, ब्लिम्प यहाँ पे यूज़ किया ताकि डायरेक्टली टाउन हॉल को मैं टारगेट कर सकूँ और आ, सब कुछ परफेक्ट जा रहा था। वार्डन एबिलिटी भी हमने ठीक टाइम पर यूज़ करी, इन्फर्नो टावर्स ने थोड़ी दिक्कत तो दी बट इतना भी नहीं। रॉयल चैंपियन अभी भी हमने होल्ड कर रखा था और प्लान ये था कि साइड से जो है हम रॉयल चैंपियन को यूज़ करेंगे। तो उसके बाद हमने रॉयल चैंपियन यहाँ पे यूज़ किया, विचेस ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया यहाँ पे।
जिसको जो सीसी था वहाँ पे आइस गोलम येटीज़ वगैरह थे, उसको भी हमने पॉइजन किया। टाउन हॉल निकल गया था, हीरोज़ भी काफ़ी अच्छा चल रहे थे। अभी अब देखोगे तो तीनों हीरोज़ की एबिलिटी मेरे पास बची हुई है, किंग की है, क्वीन की है, रॉयल चैंपियन की है। रॉयल चैंपियन काफ़ी लो चल रही है, तो यहाँ पे रॉयल चैंपियन का एबिलिटी हमने यूज़ कर लिया। क्वीन वर्सेस रॉयल चैंपियन हुई तो अनफॉर्चुनेटली मेरी क्वीन वहाँ पे मर गई, सॉरी रॉयल चैंपियन मेरी मर गई, बट कोई नहीं, बहुत अच्छा काम किया था। और विचेस के स्केलेटन्स ने तो क्वीन का बैंड बजा दिया। आ, वही स्लो पेस अटैक आप देख सकते हो। इसके बाद जो अटैक था वो काफ़ी स्लो पेस हो गया था, बहुत ही स्लोली स्लोली आगे बढ़ रहा था। विचेस ने काफ़ी अच्छा किया, अब कोर के जो विचेस थे उसने काफ़ी अच्छा किया। क्वीन जो थी वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग चल रही थी, हीलर्स थे, विचेस भी थे, किंग भी था, किंग की एबिलिटी थी। और अब बस लास्ट का जो पार्ट था वो बचा हुआ था, जहाँ पे आ, तीन विजर्ड टावर्स हैं। ईगल अभी भी डैमेज दे रहा था, बट आपको पता है ईगल अगर हीरोज़ को डैमेज दे तो कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता। क्वीन जो है वो बहुत अच्छा कर रही है, बहुत ही साइड बिल्डिंग्स। और यहाँ पे मेरे कुछ बहुत ही ब्रेव, बहुत ही क्या मैं वर्ड यूज़ करूं, चलो जो भी है, यहाँ पे इन विचेस ने मेरे को काफ़ी अच्छा वैल्यू दिलाया। आप देख सकते हो इनके स्केलेटन्स ने वॉल ब्रेकर के अंदर एंट्री ली और ये विचेस ने यहाँ पे ईगल आर्टिलरी को डाउन किया। ईगल काफ़ी डिजायर डैमेज दे रहा था मेरे ट्रूप्स को और फाइनली उसको हमने यहाँ पे निकाल लिया। वार्डन भी अंदर आके वार्डन ने काफ़ी अच्छा काम किया। किंग की एबिलिटी तो हमने यूज़ कर ली थी, क्वीन की एबिलिटी मेरे पास पड़ी हुई थी। टाइम का इशू इतना नहीं था, आराम से हमने टाइम रहते कर लिया था। फाइनली क्वीन की एबिलिटी हमने उन्हें पॉप करी, कुछ ज़्यादा बचा नहीं है यहाँ पे। गॉब्लिन्स वगैरह मैं लेके आया था थोड़ा क्लीनअप के लिए। एंड फाइनली यहाँ पे दो लून्स मोटर के लिए, मैंने पहले भी कहा अपने बैक साइड में एक दो लून्स आप लाया करो ताकि फाइनल कुछ बिल्डिंग्स जो आप इजीली क्लियर कर सकते हो। यहाँ पे एक और शानदार ट्रिपल हमें देखने को मिला। अब मूव करेंगे आज के वीडियो के लास्ट अटैक पे। ओके सो गाइज, अटैक दिखाने से पहले एक चीज़ मैं बता दूँ, ये बेस बहुत ज़्यादा कॉमन है, बहुत ज़्यादा। मेरे को नहीं पता कितना बार मैंने इस बेस को देखा हुआ है और इस बेस को कैसे ईजी ट्रिपल करना है आप इस अटैक को देख के आराम से जान सकते हो। तो यहाँ पे तीन बड़े कंपार्टमेंट्स है, दो स्कैटर को कवर कर रहे हैं इन्फर्नो टावर्स और एक ईगल का जहाँ पे इन्फर्नो टावर है। तो आपको नहीं कर, आपको पता क्या करना है, आपको स्कैटर्स को जो है वो जैप क्वेक करना है क्योंकि आपको इन्फर्नो की वैल्यू मिल रही है और इसी के साथ आपको स्कैटर्स की वैल्यू मिल रही है। तो यहाँ पे वही किया गया, जैप क्वेक करके दोनों स्कैटर्स और दोनों इन्फर्नो टावर्स को निकाल लिया गया। उसके बाद डायरेक्टली टारगेट किया गया इन्फर्नो वाला जो थर्ड कंपार्टमेंट बचता है ईगल के साथ। विचेस ड्रॉप कर दिए गए हैं, आइस गोलम्स ड्रॉप हो चुके हैं, दो आइस गोलम अभी विचेस बचे हैं कुछ सारे। और सेंटर में यहाँ पे वॉल ब्रेक करके बाकी जो हीरोज़ हैं और बाकी जो गोलम्स वो एंट्री ले रहे हैं। बहुत ही ईजी पीजी लगता है, बट ट्रस्ट मी गाइज, ऐसे बेस डिजाइन जो है वो ईजिली आप क्रश कर सकते हो इस स्ट्रेटजी के साथ। टोर्नेडो ट्रैप था अनफॉर्चुनेटली, बट कोई प्रॉब्लम नहीं, टोर्नेडो ट्रैप को आराम से यहाँ पे डॉज करके ट्रूप्स आगे बढ़ेंगे। और फाइनली यहाँ पे ब्लिम्प यूज़ किया जा रहा है ताकि टाउन हॉल को डायरेक्टली टारगेट किया जाए। पॉप सीसी में लावा हाउंड था, उसी के साथ शायद से आइस गोलम, मैंने इतना ध्यान नहीं दिया। रॉयल चैंपियन भी यहाँ पे ड्रॉप हो चुकी है, वार्डन एबिलिटी ताकि ब्लिम्प जो है वो ईजिली पहुंच जाए, बट ब्लिम्प वहाँ पे थोड़ी देर के लिए फ्रीज हो गया था, विच इज़ नॉट गुड, क्योंकि वार्डन एबिलिटी के रेंज के अंदर रहते हुए अगर आपका ब्लिम्प फ्रीज हो जाए उसके बाद टाउन हॉल तक पहुंच नहीं पाता है। बट फिर भी एक तरीके से स्वीपर ने थोड़ा पुश किया, आ, मतलब।
नॉर्मली अलग होता है। नॉर्मली आपको दूर धकेलते हैं, यहाँ पे टाउन हॉल की तरफ धकेल दिया गया और उसके चलते टाउन हॉल तक पहुंच गया। गॉब्लिन्स थे, स्निकी गॉब्लिन, स्निकी गॉब्लिन से बहुत ही जल्दी से टाउन हॉल को निकाल लिया। और उसके बाद आपको पता ही है क्या है, स्लो प्रोसेस है भाई, सच में स्लो प्रोसेस है। मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करके दिखाता हूँ। और ये तो भाई एक तरीके से ओवरकिल था, कितने सारे ट्रूप्स बचे, किंग एबिलिटी, क्वीन एबिलिटी, और बेस में कुछ खास बचा नहीं है यहाँ पे, बस एक आधा डिफेंस इधर उधर बचा हुआ है। और बहुत ही ओपी तरीके से, बहुत ही ईजिली इस बेस को यहाँ पे क्रश कर दिया गया है बारबेरियन किंग की तरफ से। तो तीन अटैक्स उसने किए यहाँ पे, सेम स्ट्रेटजी, बहुत अच्छी रहे अटैक्स। और आई होप श्योर गाइस आपने ये वीडियो एंजॉय करी, अगर करिए तो लाइक कर देना, चैनल में फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। मिलता हूँ गाइस तब तक नेक्स्ट वीडियो में। अच्छा एज ऑलवेज जय हिंद, बाय।